Hello Friends, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube Channel पे जिसका नाम है English Lovers। और दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे YouTube Channel को Subscribe नहीं किया है तो चैनल Subscribe कर लेना और Subscribe बटन के सामने जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना ताकि आपको नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, ये वर्ब प्लस preposition इस सीरीज में आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कुछ और वर्ब्स जो कि prepositions के साथ आते हैं और उसका मीनिंग क्या होता है ये हम समझते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कुछ वर्ब जो होते हैं वो वर्ब, ये जो prepositions है about, for, of और after, ये prepositions के साथ आने के बाद उसका मीनिंग क्या होता है और सेंटेंस में वो कैसे यूज किए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जो preposition है about, ये preposition देखते हैं। ये जब वर्ब के साथ आता है तो उसका मीनिंग क्या होता है। तो ये कंस्ट्रक्शन देखो आप, talk about, read about, tell something about, have a discussion about. तो ये सभी कंस्ट्रक्शंस में ये टॉक ये वर्ब है, रीड ये वर्ब है, टेल ये वर्ब है, हैव ये वर्ब है और उसके सामने हर बार about ये preposition यूज किया गया है। तो इसका मीनिंग क्या है? जब हम कहते हैं talk about, तो ये सेंटेंस देखो, we talked about a lot of things at the meeting. We talked about a lot of things at the meeting. Talked about, हमने बहुत सारे टॉपिक्स पर, बहुत सारे चीज़ों पर हमने मीटिंग में बातचीत की, बात की। तो यहाँ a lot of things talked about, किसी के बारे में बात करना, या फिर read about, okay, read about किसी के बारे में पढ़ना। I have read about stories of monster, so read about stories, about मैंने पढ़ा था मॉन्स्टर्स की कहानियों के बारे में। tell something about, okay, किसी को किसी के बारे में कुछ बताना, टेल समथिंग कुछ बताना, okay. Have a discussion about, okay, let us have a discussion about current situation in our country. Let us have a discussion about, about अभी जो चल रहा है हमारे देश में उसके बारे में हम बात करते हैं, डिस्कशन about, ओके। तो किसी के बारे में ऐसा जो ये मीनिंग होता है उसके लिए about वर्ब के सामने यूज करते हैं। नेक्स्ट जो है डिस्कस समथिंग, ओके, ये जो डिस्कस वर्ब है, डिस्कस के आगे about नहीं यूज करते। Discuss something without any preposition, तो यहां कुछ preposition नहीं यूज होता। जैसे कि we discussed a lot of things at the meeting, हम ऐसा नहीं कहेंगे we discussed about a lot of things, no, ये गलत होगा। तो we discussed a lot of things, हमने बहुत सारे टॉपिक्स पर, बहुत सारी चीजों पर मीटिंग, मीटिंग में बातचीत की, discussed a lot of things.
और एक है do something about something. Do something, कुछ तो करना, किसी के बारे में कुछ तो करना, about something. If you are worried about the problem, अगर आपको ये प्रॉब्लम की चिंता है, you should do something about it, तो आपको उसके बारे में, वो प्रॉब्लम के बारे में कुछ करना होगा। आपको वो प्रॉब्लम के बारे में you should do something about it, about वो प्रॉब्लम। इस पार्ट में कुछ और prepositions विथ वर्ब्स कैसे यूज किए जाते हैं ये हम समझते हैं। तो ये जो कंस्ट्रक्शंस है care about, care for and take care of, exactly इसका मीनिंग क्या होता है ये हम सेंटेंसेस से देखते हैं। सबसे पहले तो care about somebody और समथिंग। care about somebody और समथिंग, इसका मतलब है किसी के बारे में फिक्र करना, ओके, तो किसी की केयर करना, in that sense care about somebody, okay, और care about something. For example, he is very selfish, वो बहुत ही सेल्फिश है, वो सिर्फ खुद के बारे में सोचता है। He does not care about other people. So in this sentence what does it mean care about? He does not care about other people, उसको दूसरे लोगों की फिक्र नहीं है, वो सिर्फ खुद के बारे में सोचता है, वो दूसरों के बारे में नहीं सोचता। care about, ओके, दूसरों की फिक्र नहीं करता, दूसरों का ख्याल नहीं करता, इन दैट वे हम कहेंगे care about. अभी care what, care where, care how, ये जो केयर वर्ब है, केयर वर्ब जब व्हाट के साथ यूज किया जाता है, ऐसा कंस्ट्रक्शन होता है कि व्हाट से कोई क्लॉज शुरू हो, वेयर से कोई क्लॉज शुरू हो या हाउ से कोई क्लॉज शुरू हो, तो केयर के बाद हम preposition यूज नहीं करते। ओके, केयर प्लस व्हाट और वेयर और हाउ, ये वर्ड्स के साथ अगर कोई क्लॉज शुरू होता हो तो कुछ preposition यूज नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो ये sentence, you can do what you like. Okay, आपको जो पसंद है वो आप कर सकते हो। I don't care what you do, I don't care, मुझे कोई परवाह नहीं कि आप क्या कर रहे हो। तो यहां से आप देख सकते हो व्हाट यू डू, ये जो क्लॉज है ये व्हाट से शुरू होता है, तो केयर के बाद ये क्लॉज शुरू हुआ व्हाट से, तो यहां कौन सा preposition नहीं यूज हुआ। Next, care for somebody और समथिंग, care for somebody और समथिंग, इसके दो मीनिंग्स है। care for इसके दो मीनिंग्स है। पहला तो मीनिंग है लाइक समथिंग, कुछ पसंद होना। care for जब हम कहते हैं तो कुछ लाइक करते हैं इन दैट वे। और ये जो care for जो कि इसका मीनिंग है लाइक, ये हम सिर्फ क्वेश्चंस में या निगेटिव सेंटेंसेस में यूज करते हैं, सिर्फ क्वेश्चंस में या फिर निगेटिव सेंटेंस। आप सेंटेंस देखोगे तो समझ में आएगा। Would you care for a cup of coffee, अभी यहाँ क्या कंस्ट्रक्शन है, would you care for a cup of coffee. अभी आप कहोगे कि कॉफी के कॉफी के बारे में क्या केयर करना? नो, इसका मीनिंग ऐसा नहीं है। तो care for का मीनिंग है लाइक। तो इसका मीनिंग क्या हुआ? Would you like a cup of coffee, would you like a cup of coffee, क्या आप कॉफी पीना पसंद करोगे? तो यहां care for का मीनिंग है लाइक। और ये क्या है? ये क्वेश्चन है, ऐसा सिर्फ क्वेश्चंस में यूज होता है। care for का दूसरा एक मीनिंग है, ओके, और एक सेंटेंस देखते हैं, I don't care for very hot weather, I don't care for very hot weather. तो इसका मीनिंग ऐसा नहीं है कि मैं हॉट वेदर की परवाह नहीं करता, इसका मीनिंग है I don't like very hot weather. हाँ, समझने की कोशिश करो, I don't like very hot weather, मुझे ज्यादा हॉट वेदर, हॉट क्लाइमेट पसंद नहीं है। तो care for का मीनिंग क्या है? लाइक है। ओके, अभी ये कौन सा सेंटेंस है? डोंट से आप पता कर सकते हो, ये निगेटिव सेंटेंस है और ये क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में और निगेटिव सेंटेंस में care for का मीनिंग लाइक ऐसे यूज किया जाता है। नेक्स्ट, दूसरा जो मीनिंग है care for का वो है Look after समबडी। ओके, किसी की देखभाल करना, ओके, किसी की परवरिश करना। तो यहां एक सेंटेंस है, अल्बर्ट इज 85, अल्बर्ट जो है वो 85 इयर्स ओल्ड है। Albert is 85 and lives alone, वो अकेले रहते हैं। He needs somebody to care for him, he needs somebody, उनको किसी की जरूरत है, किस लिए? To care for him, to look after, to look after him, उनका ख्याल करने के लिए, उनका देखभाल करने के लिए उनको किसी की जरूरत है। तो यहां care for का मीनिंग क्या हुआ? Look after समबडी। ओके, और एक कंस्ट्रक्शन है take care of, take care of, और इसका मीनिंग है look after. Okay, look after. तो सेंटेंस देखो, have a nice holiday, take care of yourself. Okay, आपका हॉलीडे अच्छा हो, आप अपना ख्याल रखो, take care of, ख्याल रखना, take care of yourself. इस पार्ट में हम और कुछ preposition जो कि वर्ब के साथ यूज किए जाते हैं और उनका यूसेज सेंटेंसेस में क्या होता है और उसका मीनिंग क्या होता है, ये हम सीखने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ वर्ब प्लस for ये जो कंस्ट्रक्शन है, वर्ब के साथ for ए preposition आता है तो उसका मीनिंग क्या होता है ये हम समझते हैं। सबसे पहले तो आस्क, ये जो वर्ब है, ask somebody for, ask for, तो किसी को कुछ पूछना, ओके, किसी को कुछ पूछना। तो इन व्हाट कॉन्टेक्स्ट ये सेंटेंस देखते हैं। I wrote to the company, I wrote to the company asking them for more information about the job. I wrote to the company asking for, asking for, मैंने कंपनी को एक लेटर लिखा और उनको क्या पूछा, यहाँ आस्किंग for का मीनिंग क्या है, मैंने उनको पूछा, आस्किंग for क्या पूछा, more information about the job, job के बारे में और मुझे जानकारी चाहिए थी तो वो मैंने कंपनी को लेटर लिखकर पूछी।
लेकिन यहाँ और एक कंस्ट्रक्शन है, आस्क के साथ कुछ preposition नहीं यूज होता। तो ये देखो आप, I asked her a question और they asked me the way to the station. तो यहाँ आप देखोगे यहाँ आस्क है, इसके बाद में for preposition यूज किया है, लेकिन यहाँ आस्क है दोनों सेंटेंस में, लेकिन preposition नहीं है। ऐसा कौन सी सिचुएशन में होता है? अगर आप देखोगे यहाँ हर और अ क्वेश्चन, ये दो ऑब्जेक्ट है। ये, ये जो ऑब्जेक्ट है हर, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, और ये जो ऑब्जेक्ट है अ क्वेश्चन, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। इन द सेम वे यहाँ आप देखोगे मी एक ऑब्जेक्ट है और द वे दूसरा ऑब्जेक्ट है। मी जो है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो अगर दो ऑब्जेक्ट आस्क के बाद आते हैं यहाँ, तो यहाँ preposition यूज नहीं होता। I asked her a question, मैंने उसको एक सवाल पूछा। They asked me the way to the station, उन्होंने मुझसे स्टेशन का रास्ता पूछा। नेक्स्ट, ये जो वर्ब है apply, apply to a person और apply to a company etcetera for a job. Job के लिए अप्लाई करना किसी पर्सन को, एम्प्लॉयर को या फिर किसी कंपनी को। apply for अ जॉब, तो अप्लाई के बाद कौन सा preposition आता है? for आता है। Apply for a job. I think this job would suit you, मुझे लगता है कि ये जॉब तुम्हारे लिए अच्छा है, तुम्हें सूट करेगा। Why don't you apply for it? Okay, आप क्यों नहीं उसके लिए अप्लाई करते हो? Why don't you apply for it? तो यहाँ ये क्वेश्चन है, इसलिए क्वेश्चन मार्क होगा। नेक्स्ट जो है wait for और wait for something to happen. Okay, दो कंस्ट्रक्शन, एक है wait for, wait for somebody, किसी के लिए रुकना, किसी की राह देखना। Wait for something to happen और कुछ होने का इंतजार करना। दोनों सेंटेंस देखते हैं। डोंट wait for मी, तो wait for आगे पर्सन आए। डोंट wait for मी, मेरे लिए मत रुको। I will join you later, मैं तुमको बाद में ज्वाइन करूंगा। Wait for me, wait for person. Next sentence, I am not going out yet, मैं अभी बाहर नहीं जा रहा हूं। I am waiting for the rain to stop, I am waiting for the rain to stop. I am waiting for, waiting for what? Something to happen. Something means here what? Waiting for the rain to stop. Okay, मैं अभी बाहर नहीं जा रहा हूं, मैं रेन रुकने का, बारिश रुकने का इंतजार कर रहा हूं, तो उसके बाद प्रोबेबली मैं बाहर जाऊंगा। नेक्स्ट जो है सर्च a person or a place or a bag etcetera for, search for, search के बाद में for आता है। सर्च यानी किसी चीज को ढूंढना। ओके, किसी पर्सन को, किसी व्यक्ति को ढूंढना, किसी प्लेस को, किसी एड्रेस, किसी बैग, कुछ भी, तो ढूंढना, इन द सेंस ढूंढना, सर्च for. सेंटेंस देखो, I have search the house, I have search the house, मैंने घर में ढूंढा, किस लिए? For my keys, मेरी चाबी गुम हो गई थी। सर्च for my keys, मैंने चाबी ढूंढी कहाँ? घर में, but I still can't find them, मुझे अभी भी नहीं मिल रही। ओके, और लास्ट यहाँ है leave a place for another place. तो ऐसा जो कंस्ट्रक्शन होता है लीव, ये जो वर्ब है उसके साथ preposition for, लीव for, तो leave a place for another place means कोई एक प्लेस छोड़कर किसी और प्लेस पर जाना। तो यहाँ I haven't seen her since she left home for work this morning. Okay, जब से उसने घर छोड़ा है और वो काम पर, तो उसने घर छोड़ा और कहाँ गई? वो काम पर गई। For work this morning she left, so left जो है ये लीव का पास्ट फॉर्म है। शी लेफ्ट होम, एक प्लेस छोड़ी और for वर्क दूसरी जगह गई, for वर्क जहां उसका काम है। इस पार्ट में हम और एक वर्ब देखते हैं जो कि लुक है, और वो जो वर्ब है लुक, ये दो prepositions के साथ for और after के साथ कैसे यूज होता है, और जब हम look for कहते हैं तो क्या मीनिंग होता है, और जब हम Look after कहते हैं तो क्या मीनिंग होता है, ये समझते हैं। तो सबसे पहले तो look for, look for का मतलब है सर्च for, ढूंढना, तलाश करना, try to find out, find out यानी ढूंढना, किसी चीज की तलाश करना। Okay, I have lost my keys, मेरी चाबियां गुम हो गई है। Can you help me to look for them, क्या आप मेरी मदद करोगे उसे ढूंढने के लिए, उसे मीन्स चाबियां ढूंढने के लिए। तो यहां look for का मतलब क्या हुआ? ढूंढने के लिए, search for them, look for. Okay, दूसरा है look after. Look after means take care of, किसी की देखभाल करना, किसी का ख्याल करना। Okay, take care of, okay, परवरिश करना, in that way. For example, Albert is 85, Albert 85 years old है, बुजुर्ग है, बूढ़ा है, and lives alone, वो अकेले रहता है। He needs somebody, उसको किसी की जरूरत है। किसके लिए जरूरत है? To Look after him, उसकी देखभाल करने के लिए, क्योंकि वो खुद उसकी देखभाल नहीं कर सकता, क्योंकि वो बहुत बूढ़ा है। Look after का मतलब है to take care of. और एक सेंटेंस है, you can borrow this book, you can borrow this book if you promise to look after it. What does it mean? आप ये बुक बोरो कर सकते हो, मुझसे आप ये बुक ले सकते हो अगर आप प्रॉमिस करते हो कि आप इसकी ठीक से देखभाल करो। यहां देखभाल का मतलब क्या हुआ? Look after यानी अच्छे से आप यूज करोगे, तो look after means take care of.
फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और अगर आपके कुछ कमेंट्स है, सजेशंस है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हो। और दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे YouTube Channel को Subscribe नहीं किया है तो चैनल Subscribe कर लेना और उसके सामने जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना ताकि आपके नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।